हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई न्यू ब्लोग आई होप आप सब बढ़िया होंगे आपका भाई भी बढ़ी एकदम से और आज के ब्लोग की शुरुआ सुवा का टाइम हो चुका है है दस और अभी मैंने शनान कपड़े कुपड़े पूरे पहन लिए हैं और अभी सबसे पहले मेरा क्या काम है भगवान क्या कि मैं प्रातना करूंगा दिन वहुत अच्छा जाए है हमारा सभी का और उसके बाद जो रात को थोड़ी सी डिटिंग रहती है वो डिटिंग काम ह मैं कंप्लीट करूंगा और ममी अभी पुजा करी रहे हैं दूसरे रूम में बैठ करके इदर जे बैंगन गरम हो चुक है जो भी कहते हैं इसको इदर एक रखा हुआ है इदर पानी रखा हुआ है दूस गरम कर दिया होगा शैद सब हमी अभी बना रहे है चाहे लो जी चा अब चाहे पीते हैं अब टेश्टी है थोड़ा मीठा तेज है तो सच में ज्यादा मीठा तेजी नहीं पीता हो तो कम पीता हूं साथ में मठी करनंद लेते हैं कि अभी खाना चुक है खाने में कर रात वाली सब्जी है रोटी है चाहे खाना खाते हैं और भाई भी आते होंगे फिर कहीं निकलते हैं थोड़े से काम है वह भी करते हैं सो भी भाई भी आ चुके हैं तो आज इनके शुट्टी है दो दिनकी शुट्टी है सैच्टे संड प्रूट का रही है तो वीकेंड हैं मैं चलते हैं तो आपको दिखाते हैं मैं भी दिल्ली में आया हूं दिल्ली में घुमा नहीं हूं और इतना ज्यादा पता भी नहीं है निकलते हैं और आपको आगे चल करके दिखाते हैं तो पहले दूसरे घर जाते हैं वहां से में हीलमेट लेता तो निकलते हैं सीधा फिर वहीं चल करके दिखाते हैं बैठो भाई को जी हमने लगा ली है सो पना नहीं कैसा लग रहा होगा इसमें सिस्टम अभी चलते आगे अभी हम निकल रहे हैं नोईडा की तरफ को पुर्दे किये कितने सुब्सूरत सड़के हैं रोड इतने सुब्स इए करें को कहने का मतग मुझे पता नहीं ता तो पता नहीं था भ ही बता एक सामने जमूना मैं जमना की आप डिर्शन जोस सामने पील बन रहा है जैसे हाइवी बन रहा है बैसे सामने बर रहा है और वह सामने आ ह Caesar की बिल्टिंग पानी इसमें कम लग रहे हैं लेकिन काफी फैला हुए पानी आगे तो यह बाई सीधा मत्रा को चले जाता है मत्रा की सेड़ी जाता है लो जी इंटर कर चुके हम आगे साधा सीधा रास्ता नोईटा को जाता है यह एक रास्ता चला जाता है अक्षडा मंदिर को जहां से फिर मायूर विहार फेस्ट वन टू त्री की साइड जाता है यह अभी एक कुछ बना रहे हैं पुता नहीं क्या ह मैं भी पहली बार इदी नेरियों में आया हूँ कि मैं तो पहले गाओं में ता फिजलंदर भी दिली में सो भाई आज शुटी है तो भाई कहते हैं कि मैं आज को आपको गुमाता हूँ तो मैं कर चलो जहां पर मायावती पारक है तो वहां भाई लेकर के चले हैं उसके बा संद्र संद्र कलाकरिती की हुई है सामने आ गया है नोईडा का टूर पलाजा जहां पर चीज टिक्ट क्यादी कटती होगी हम तो बाइक पर रहे हैं हमारी अभी क्या कटेगी ते निकलते हैं आगे जहां कि सबसे बैस्ट बात जे है कि आप देखो गे कि चारो तरफ कितनी हर याली याली याट्री लगे हुए है वाँ यह चीजे बहुत अच्छी लगती है मुझे कि रोड के चारो तरफ आप देखोगे इतने विक्ष लगे हुए है पेड लगे हुए है उच्छा लगता है लोग जी शुरू होगी है सामने बड़ी बड़ी बिल्डिंगे जे आती अनंद लीजिए जो लोग जहां आते रहते हैं उनके लिए तो इतना खास स्पेशल नहीं है जैसे जो लोग दूद दूसे हैं जो नहीं आए हैं तो उनके लिए देखने में उनको अच्छा लगेगा माया बती पारक के पास पहुंच चुके हैं आगे चल करके आपको दिखाते हैं वाज पतनी साफ आ रही होगी कि नहीं आ रही होगी कि अब हम जहां से लेते हैं टेक्ट अभी टिक्ट हमने ले लिए और अब अंदर प्रिवेश करते हैं देखिए आप कि टिक्ट कहां दिखानी है कि आप जह जहां के हैं निजारे कि देख तो सामने से दूप आ रही है और अच्रंग से दिखाई नहीं दे रहा होगा लेकिन शाम को ज्यादा बढ़िया रहता अब यह बढ़िया है बहुत दुनिया आती जहां पर देखने के लिए हाथी ही आ कि आपने भी जहां आना होगा तो पहले नोईडा इंटर करें जैसे आप इंटर करते हो राइट साइड ही जह है और यू टर्न करके आपको इदर से आना पड़ेगा और दूसरी बास यह है टिक्ट 15 पे है वह आपको बताई दिया है सुफाई काफी है बढ़िया है देखन अच्छा लग रहा है और अभी मैं फरस्ट आम आया हूं देखते हैं लेकिन जब भी आप आएं तकरीवन चार साड़ी चार बज़े आए सर्दी का टाइम है तो साड़ी तीन चार बज़े आजए ज्यादा बढ़िया रहेगा भी धूप है दिली में तो बैसे बहुत गर् ही लग रही है तो टी-शिट डाल के आता जादा बढ़िया था तो गर्मी का टाइम हो तो तकरीब आप शे बज़े के करीब पांशे बज़े करीब आईएगा वह यह नहीं पता है कब खुलता है कब बंदो होता है पूछ लेते हैं बहां से बता देता हूं आपको तो आई यह अनंद लेते हैं भाई अपने फोन में मगन है चलें भाई आगे देखें हाथी कितने हाथी बने हुए हैं एक दो तीन चार पांशे साथ आठों दस ग्यारा तकरीवन कुल मिला के पूरे में देखे जाए साठ सातर हाथी होंगे वो आगे तक ऐसी चलता रहेगा वो सामने तक इदर आपको दिखाते हैं इदर बहुत सुंदर यह लगा हुए हैं ब्रिक्ष लगे हुए हैं यह चीज ज्यादा सुंदर है हर चीज सुंदर है लेकिन हर्याली तो ना बहुत अच्छी लगती है चलो आगे चलते हैं जहां से एक तरफ जे सुंदर निजारे दिखने को मिल रहे हैं कला क्रिती बनी हुई है वो भी आपको दिखाते हैं यह बात है कि जहां हावा बहुत अच्छी चल रही है सर्दी के टैम में 11-12 बजे आ जाओ इस पार्क में बैठो बहुत बढ़िया लगेगा लोग रील बना रहे हैं कि सामने बिल्डिंगे ऊपर चल के देखते हैं अब जहीं से हम एक राउंड लगाते हैं देखते हैं आगे क्या क्या है कि अहां से आपको जूम करके दिखाता हूं कि सामने रिल बना रहे हैं कि यहां पर बैठने के लिए बढ़िया बना रखा है गास गुस लगा करके जह देखिए आप ने किसी ने आना होगा तो जहां बैठ करके नंद ले सकते हैं आप एक सामने इदर बना रखा है यह साजे बीच मैं देखिया हूं फारा है लेकिन इसमें चल चलाया नहीं है क्योंकि पाने की बहुत खपत होती है चाहिए इसलिए तो अभी कुल मिला के इससे आगे निकलते हैं वो सामने देखते हैं क्या है उसमें पहले एक वार मैं आपको इदर बाहर से दिखा देता हूं पूरा चक्कर लगा करके अब इस साइड भी हाथी है मुझे लगता है दूसरी साइड भी उदर से गोम के आते हैं तो हाथी होंगे ना जे नीचे शेयर ग्रेन एट लगा है ग्रेन आइट टाइल है बाइट टाइल है चमक बहुत मारी दूप में ना कि टाइल है देखिए कितने ब्रिक्ष लगे हुए हैं यही मुझे सबसे बड़ी बात लगती है कि यह पीछे से है इसका देखिए वैसे पार्क बहुत बड़ा है यह पीपल का पेड़ लगा हुआ यह उपर से बाहर जा रही है वह सामने आप मैं अभी यहां से आपको अगे तक भाई लगे हुए है आप दरपन भाई से बात करने हैं कि आपको दिखाया था और सेम जैसा पार्क मैंने उद्र आपको दिखाया था और सेम वैसे इदर बना हुए पारक भी बना हुए घास गूस लगा के और वो हाथी बनाई हुए है नीचे भी सेड सेम ऐसा ही है इससे उपर चलके हम देखते हैं उपर का रास्ता इदर से होगा चलो आगे देखिए आप क्या है अगे देखिए आगे काम चला हुआ है काम लगा हुआ है कारे प्रगति परहे करीपे अंदर ना जाएं कि यहां से सामने इंट्री है यह देखो गुंबत चलो जी अभी हम निकलते हैं जहां से हमने भी देख लिया आपको भी दिखा दिया जो जो हम देखते गए हैं आपको दिखाते गए हैं बस यही कुश्या भी जहां पर है लेकिन आना चाहिए जदी आप दिल्ली में आई हुए हैं नौईडा में आई हुए है तो एक वार जहां विज्ट जूर करें और जहां की अच्छा लगए आपको शानति है और अच्छी हावा चलती है अच्छी दूप भी है अच्छी श्याओं भी यह र चीज है हाँ ठंड में आना हो तो सबसे बैस्ट है आप जहां करके 12 बज़े के दूप भी से को अपना अराम से बैठो भी और अच्छा भी लगेगा जहां टाइम स्पेंड करना फैमिली को भी लेकर के आ सकते हो लेकिन जहां पर गर वाले तो कम ही है अभी नोजवान जादा हैं लड उब जेसा यह पीच में और वही सेमउड सामने बना हुआ है जँसा अब मुली मोल नेके और निकलते हम इस वीडियो में इस वीडियो लाइक यह करें चैनल को सब्सक्राइब यूर करें कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो